NTPC GREEN members stock listing के बाद सर्किट मारता हुआ दिखाई दिया अपर सर्किट। क्या ये स्टॉक कंटिन्यू ट्रेंड कर सकता है? क्या ये स्टॉक कंटिन्यू ऊपर जा सकता है? अगला WAAREE ENERGIES बन सकता है। ऐसा तो स्टॉक में क्या हुआ कि स्टॉक सर्किट मारता हुआ दिखाई दिया। देखो आज का वीडियो सीरियस नोट पे इंपॉर्टेंट है क्योंकि I am sure ये सर्किट को देख के काफी लोग एंटर किए होंगे। आ, किसी का दो महीने का टाइम फ्रेम होगा, किसी का तीन महीने होगा। सर मेरे को शॉर्ट टर्म में अच्छा प्रॉफिट कमाना है, मैं ये तीन महीने के लिए स्टॉक देख सकता हूँ क्या नहीं? I am sure ये सभी आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन होंगे। तो देखो आज का वीडियो सीरियस नोट पे बोलूंगा, मार्केट में जितने वीडियो है उससे लाखों गुना बेटर है क्योंकि हम लोग सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। जब मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि WAAREE ENERGIES का स्टॉक मोमेंटम हो सकता है, लिस्टिंग के बाद फॉल करने के बाद भागा था कि नहीं भागा था? डेफिनेटली भागा था। तो पॉइंट्स क्या आ जाते हैं हमारे लॉजिक से एक बार सुनो, आप लोगों के काम आ सकता है, ठीक है। तो चैनल को अगर फर्स्ट टाइम विजिट करें जरूर सब्सक्राइब कर देना। StockMarket Funda को एंड टेलीग्राम में नहीं है जाके जरूर जुड़ लेना, सर्च करना माय StockMarket Funda और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करें, अकाउंट ओपन कर सकते हैं हमारी लिंक से। चलिए शॉर्ट एंड सिंपल में रखते हैं। देखो एक बात समझो, स्टॉक ने आज अपर सर्किट मारी है। आप यहां पे देख सकते हैं stock was up 13.56% in the morning trend from the IPO price, ठीक है। स्टॉक की लिस्टेड, जो लिस्टिंग थी वो अनुमान था दो से तीन परसेंट का, अगर आपने नहीं देखा आप यहां पे देख सकते हैं दो परसेंट का, ठीक है। लेकिन लिस्टिंग के बाद स्टॉक सीधी अपर सर्किट मारी। अब देखो ध्यान से सुनो, हुआ क्या है एग्जैक्टली, हुआ क्या है जो आपको मार्केट में कोई भी पप्पा नहीं बताएगा, अगर बताएगा मैं चैनल बंद कर दूंगा। ध्यान से सुनो, देखो मार्केट में जो भी स्टॉक्स आते हैं ना आईपीओ के जरिए, ठीक है, अगर ब्लैक मार्केट में आप, आप ये बोल सकते हैं कि अनलिस्टेड मार्केट में अगर वो कंपनी की डिमांड बहुत तगड़ी होती है, ठीक है, और लिस्टिंग पे स्टॉक अच्छा लिस्ट अनुमान नहीं होता, जैसे कि मैं एक एग्जांपल बताता हूं, स्विगी की बहुत तगड़ी डिमांड थी, ठीक है, अनलिस्टेड मार्केट के अंदर, जहां पे आईपीओ से पहले की बात है, एक साल पहले, डेढ़ साल पहले बहुत तगड़ी डिमांड थी, ठीक है। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम भी जब आया था ना कि भाई स्टॉक लिस्ट होने वाले पंद्रह दिन के अंदर, तो ग्रे मार्केट प्रीमियम भी करीब करीब तीस परसेंट, चालीस परसेंट, सेवेंटी परसेंट तक चला गया था, ठीक है। लेकिन मार्केट क्रैश होने की वजह से ग्रे मार्केट प्रीमियम घट गया, सिर्फ दो तीन परसेंट आ गया, ठीक है। लेकिन अनलिस्टेड मार्केट में तो डिमांड थी उसकी, तो हुआ क्या था कि लिस्टिंग के बाद स्टॉक भागता हुआ आपको दिखाई दिया, ठीक है। ये सेम चीजें आपको होती हुई दिखाई दी ओला कंपनी के अंदर, ठीक है। ये सेम चीजें होती हुई दिखाई दी WAAREE ENERGIES के अंदर। WAAREE ENERGIES की, अ, अ, अनलिस्टेड मार्केट में बहुत तगड़ी डिमांड थी, लेकिन फॉलिंग मार्केट की वजह से इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम जो, अ, हंड्रेड एंड टेन परसेंट था वो घट के कम हो गया, ठीक है। तो लिस्टिंग भी कम हुई, ठीक है, सेवेंटी परसेंट, लेकिन उसके बाद भागा कि नहीं भागा? डेफिनेटली भागा, ठीक है, लेकिन बाद में वापस फॉल करता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि ये जो आपको मोमेंटम आ रही है वो अनलिस्टेड मार्केट में जो डिमांड थी, ठीक है, और लिस्टिंग के टाइम पे रिटर्न नहीं मिले, ठीक है, वो लोग ने एंट्री की है, बात समझ में आ रही है मेरी बात है? अगर नहीं समझ में आ रही थोड़ा वीडियो रिमाइंड करो, I am sure आपको समझ में आ जाएगी। तो शॉर्ट एंड सिंपल में पहले जो डिमांड थी उसकी वजह से स्टॉक को भगाया जा रहा है, ठीक है, स्टॉक को मोमेंटम करवा जा रहा है, मैनिपुलेट करवा जा रहा है, ठीक है। लेकिन क्या स्टॉक आगे जाके और मोमेंटम कर सकता है? तो मैं बोलूंगा वेरी शॉर्ट टर्म के लिए कर सकता है, लेकिन mid term long term possible chances नहीं है। सेम चीजें हुई थी बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अंदर, मैंने आपको तगड़ा वार्न किया था, तगड़ा वार्न किया था ये स्टॉक लिस्टिंग पे आपको रिटर्न दे सकता है, लिस्टिंग के बाद दो दिन पॉजिटिव रह सकता है, लेकिन उसके बाद फॉल करेगा। किया था कि नहीं किया था? अगर नहीं किया है लिख लो भाई, देखो कमेंट कर दो कि सर आप गलत बोल रहे हैं, आपने नहीं किया था, ऐसे कमेंट कर देना, ठीक है। लेकिन मैंने आपको क्लियर कट बोला था कि ऐसा हो सकता है, मैंने आपको लॉजिक के साथ बताया था, और ये दो दिन ऊपर जाने के बाद फॉल करता हुआ दिखाई दिया। आज कहां पे है? 180 का हाई बनाने के बाद आज 132 पे है। क्या 180 with in a two months test करेगा? कहना मुश्किल है, ठीक है। For me it's clear cut no, ठीक है। टेक्निकल चार्ट्स बता ही नहीं रहे कि ये करेगा, रिजल्ट भी वीक आ रहे हैं। बात समझ में आ रही है? तो तीन महीने छोड़ दो, छह महीने छोड़ दो, ये टेस्ट नहीं करेगा। तो ऐसा सेम चीजें हो सकती है NTPC GREEN के अंदर, ठीक है। तो मेरा पॉइंट ये आ जाता है कि अगर कोई दो तीन महीने का व्यू पकड़ के सोच रहा है, भाई फंसने में पांच सेकंड नहीं लगेंगे। हाँ, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है, स्विंग ट्रेड करना है, अगर आपको करना चाहते कर सकते हैं। मैंने खुद किया था बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अंदर, मैंने 159 पे एंट्री की थी और 180 पे प्रॉफिट बुक कर लिया था, ठीक है। एक ही दिन की बात है, स्टॉक सर्किट में जाने से पहले एंट्री की और नेक्स्ट डे को गैप अप में प्रॉफिट बुक, ठीक है। तो उसके बाद देखोगे तगड़ा फॉल करता हुआ दिखाई, तो मुझे तो प्रॉफिट मिल गया। तो ऐसी चीजें आप कर सकते हैं, लेकिन अगर दो महीने का व्यू है, तीन महीने का व्यू है, भाई फंसने में पांच सेकंड नहीं लगेंगे। बात समझ में आ रही है? और ये क्यों ऊपर गया, I am sure आप समझ चुके हैं। देखिए अनलिस्टेड मार्केट में डिमांड थी, लिस्टिंग के टाइम पे नहीं मिली, तो उसके बाद लिस्टिंग के बाद वापस डिमांड आते हुए दिखाई दी। आप बोल सकते हो, अ, फेक डिमांड जनरेट करते हुए दिखाई दिए, ठीक है। बात समझ में आई? अब पॉइंट ये आ जाता है सर, तो फिर आप ऐसा क्यों बोले, कंपनी तो बहुत तगड़ी है, ठीक है। क्योंकि देखो ना सुनने वाले को लोग ना सुनते ही नहीं किसी की, ठीक है, ना नहीं सुनते किसी की, भाई गर्लफ्रेंड की सुनी ना वाइफ की सुनी, मैं क्यों आपकी सुनूं ना, ठीक है। लेकिन देखो एक बात समझो, ये स्टॉक ओवर वैल्यूएशन की दुकान है, ठीक है। ये स्टॉक 264 की पी पे ट्रेड करता है NTpc, ठीक है। और अगर मैं बात करने जाऊं यहाँ पे WAAREE ENERGIES की, तो ये 75 पे ट्रेड कर रहा है अभी भी, अभी भी यहाँ पे 75 पे ट्रेड करा है। और मार्केट में जितने भी ये जो सेक्टर के स्टॉक है ग्रीन एनर्जीज के, वो इतना हाई ओवर वैल्यूएशन ट्रेड नहीं करते। अगर आपको विश्वास नहीं, आप देखो यहाँ पे जितनी भी आपको स्टॉक दिखाई दिए पीयर कंपैरिजन के, वो इतने ओवर वैल्यूएशन ट्रेड नहीं करते। आज नहीं तो कल फॉल करेगा NTPC GREEN, आपको लिखना है लिख लो। बात समझ में आ रही है? इवन अगर आप मैं बात करें जो NTpc स्टॉक जो इसकी पेरेंट कंपनी है, वो स्टॉक 16 की पी पे ट्रेड करता है, ठीक है, 16 पी। और NTpc जैसे जो स्टॉक है वो भी स्टैंडर्ड कंपनी है, अच्छी प्रॉफिट करी है कंपनी, लेकिन कितने सालों तक बंदे ने रिटर्न भी नहीं दिए। अगर बात करें जाए 2007 से लेकर 2000।
22, ठीक है, मोर देन 10 इयर्स आप बोल सकते हैं, तो स्टॉक उस टाइम पे एक परसेंट का भी रिटर्न नहीं दिया था, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता आप लोग टॉप पे फंस जाए। स्टॉक इतना ओवर वैल्यूएशन से आज नहीं तो कल स्टॉक की ओवर वैल्यूएशन कम हो सकती है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा करके नीचे आएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। आपको करना जो देखो, मैं आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूं, आपको जो करने कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको पॉइंट ऑफ व्यू समझा रहा था कि मार्केट में क्या चलता है, लोगों को, लोगों को ट्रैप कैसे किया जाता है, ठीक है। आपको समझना है डेफिनेटली समझ सकते हैं, I am sure काफी लोग समझदार है, ठीक है, लेकिन जिनको नहीं समझना है वो एक बार ट्रैप होने के बाद समझेंगे, ठीक है। तो अब पॉइंट नंबर थ्री आ जाते हैं, सर तो फिर कंपनी क्या खराब है, क्या फ्यूचर ग्रोथ नहीं करेगी? डेफिनेटली करेगी, ठीक है। आप देखोगे ऐसी कंपनी, आप देखोगे कंपनी एक्सपेंशन करने वाली है तीन साल नेक्स्ट थ्री इयर्स के अंदर, बहुत तगड़ा एक्सपेंशन से कंपनी को ऑर्डर भी काफी तगड़े मिले हैं। अभी करंट ऑर्डर बुक देखने जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं F I twenty six, F I twenty seven के अंदर आठ हजार मेगावाट्स, पांच हजार मेगावाट्स, तीन हजार मेगावाट्स का तगड़े ऑर्डर है, ठीक है। और आप देखोगे नए प्रोजेक्ट भी सेटअप करते हुए दिखाई दिए, कैपेक्स एक्सपांड भी करते हुए दिखाई दिए, ठीक है। तो इन शॉर्ट में कंपनी अच्छी है, कोई खराब नहीं है कंपनी, फ्यूचर ग्रोथ भी बहुत तगड़ा है कंपनी का, लेकिन भाई घुमा फिरा के एक ही बात अटक जाती है, वो है कंपनी की वैल्यूएशंस, ठीक है। अगर ये कंपनी का स्टॉक का PE, price to earning ratio, अगर ये स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 50 के नीचे होता तो एक चांस लिया जा सकता था, ठीक है। 50 के नीचे था कि भाई मार्केट में दूसरे स्टॉक है वो शायद थोड़े ओवर वैल्यू ट्रेड करे, तो भाई इसमें एक चांस लिया जा सकता था, ठीक है। लेकिन अभी के लिए इतनी ओवर वैल्यूएशन, आपको क्या लगता है ये स्टॉक का पी क्या थाउजेंड पे जाएगा? अगर ये स्टॉक दो दिन भी चल गया ना, ठीक है, लोग पागल हो जाएंगे, लोग बोलेंगे मैं गलत हूं, ठीक है। एक बार देख लेना, तीन महीने समझ में आपको ऑटोमेटिक आ जाएगा, बात समझ में आ रही। तो थोड़ा कॉशियस रहा करो, मार्केट में जो सस्ते स्टॉक्स मिल रहे हैं उसको रडार पे रखा करो। अगर ये स्टॉक की पी 50 के नीचे आ जाती है तो आप इसको भी रडार पे रख सकते हैं, लेकिन पॉइंट आ जाते हैं अभी ओवर वैल्यूड से, तो बी केयरफुल, बी कॉशियस। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो फ्यूचर ग्रोथ पॉजिटिव है, कंपनी सौ में से सौ है, आप ये डेफिनेटली बोल सकते हैं। और लिस्टिंग पे क्यों भागा, मैंने आपको वो भी समझा दिया। अब पॉइंट आ जाता है यहाँ पे बड़े प्लेयर्स क्या बोल रहे हैं, यानी कि रिसर्च टेक्निकल एनालिसिस्ट, ठीक है, भगवान बोलते हैं ना खुद को टेक्निकल एनालिसिस, वो क्या बोल रहे हैं? तो टेक्निकल एनालिसिस ये बोल रहे हैं कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। वापस वो देखो, मैं नहीं बोल रहा हूं, एज अ डिस्क्लेमर मैं नहीं बोल रहा हूं, ये जो बड़े एनालिसिस्ट होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम लिखा हुआ है सीनियर वीपी रिसर्च कंपनी के अंदर, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी आपको दिखाई दे सकती है कौन सा स्टॉक में, NTPC GREEN के अंदर, लेकिन आपको एक्युमुलेशन करना चाहिए इश्यू प्राइस के आसपास या उसके नीचे, ठीक है, ऐसा बड़े प्लेयर्स का मानना है। इवन आप देखोगे यहाँ पे एक बड़े प्लेयर का तो ये भी मानना है कि स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए कोई खराब नहीं है, अगर आपको स्टॉप लॉस रखना है तो 110 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
बातें समझ में? लेकिन मैं एक सिंपल वर्ड बोलूँगा कि केयरफुल है ना, आज ऊपर जाएगा कल नीचे जाएगा तो पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। अब पॉइंट ये आता है कि सर तो फिर कल क्या और ऊपर जा सकता है, क्या ये 300 को टेस्ट करने के बाद फॉल करेगा? ये सिंपल क्वेश्चन, देखो कहना मुश्किल है, ठीक है। फॉर मी अगर गया ऊपर तो दो दिन जा सकते हैं ऊपर, लेकिन उसके बाद वापस एक बार प्रॉफिट बुकिंग करने मुझे लगता है डेफिनेटली आ सकता है। तो अगर आपको, अगर आपको प्योर ट्रेंड देखना है दो तीन महीने का, ठीक है, तो कम से कम सात आठ दिन जाने दो स्टॉक को, उसके बाद देखो कि कहाँ पे जा रहा है, क्या कर रहा है। अगर आपको ती, तीन महीने का व्यू है तो तीन महीने का व्यू सात दिन में कंफर्म नहीं होता। एक बार देखो पहले क्या मूव कर रहा है। हो सकता है कि परसों, कल नहीं परसों फॉल कर ले और आपको पता भी नहीं चलेगा भाई कितना फॉल करेगा। बात समझ में आ रही है? तो थोड़ा कॉशियस रहना, केयरफुल रहना। इवन वारी जैसे अच्छे स्टॉक्स इवन नीचे ट्रेड करे तो भी ये स्टॉक फ्रॉम द टॉप से फॉल हुए, ठीक है, तो ये भी तो हो सकता है, ठीक है। तो बस थोड़ा सा कॉशियस रहना। हाँ, स्विंग ट्रेड करना चाहते हैं तो डेफिनेटली एक छोटा सा एसएल लेके ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन कॉशियस रहना। शॉर्ट टर्म का व्यू है, दो तीन महीने का व्यू है, आपको सिर्फ ध्यान में रखना है, ठीक है। आई होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आएगा। कोई डाउट रहता है कमेंट जरूर कीजिएगा, टेलीग्राम में नहीं जाके जरूर जुड़िएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। और अगर आप नहीं मानते तो एक बार तीन महीने के बाद देखिएगा स्टॉक की प्राइस कहां पे ट्रेड करती है, ठीक है। बजाज हाउसिंग फाइनेंस में सेम हुआ, वारी के अंदर हुआ, ओला और स्विगी जैसे के अंदर भी हो सकता है। क्लियर? मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।